Hello my YouTube family, good morning. कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और 32 बार के साथ व्यस्त होंगे। मैं भी व्यस्त हूँ, देख ही लो आप लोग। मैं अपना ड्रिंक ले रही हूँ, मॉर्निंग का ड्रिंक। और उसके बाद से मैंने कर लिया था ये ब्रेकफास्ट, एक पराठा लिया है मैंने। और उसके बाद से ग्रीन टी, नाश्ते के बाद मैं ग्रीन टी लेती हूँ।
सो फ्रेंड्स, तो मैं अभी जस्ट नहा वहा के निकल रही हूँ और आज बाल धुले हैं मैंने, तो जा रही हूँ। आज थोड़ा सा मैंने लेट ही नहाया क्योंकि कपड़े धुलने थे बहुत सारे और सास के भी थे बहुत सारे कपड़े, तो जब उनका कपड़ा धुलना होता है तो मैं थोड़ा लेट ही नहाती हूँ सारा काम वाम करने के बाद। तो मैं जा रही हूँ, धूप में थोड़ा सा बाल सुखाऊंगी, उसके बाद से मैं आकर खाऊंगी खाना। और हो रहा है अभी टाइम बारह बज रहा है, बारह बज रहा है, मैं एक बजे तक खाना खाऊंगी, ठीक है। तो मैंने हेयर वॉश कर लिए हैं और मुझे लग रहा है ठंडा। बाबू मेरा सो रहा है, पीयू दीदी कर रही है ड्राइंग। <laughs> वो इतनी अच्छी ड्राइंग बना रही है ना, अभी पूरा कर ले तो मैं देखना आप लोग को दिखाऊंगी। अच्छा थोड़ा सा मैं दिखाती हूँ, बहुत अच्छी इसकी ड्राइंग है, बहुत सुंदर मेरी बेटी ड्राइंग बनाती है बहुत। अब
इसका ना इतना मन लगता है ड्राइंग बनाने में, खुद ही देख लो आप लोग, मतलब इतना छोटा सा 7 साल का बच्चा और इतना अच्छा सा मतलब कैसे स्टाइल में इसको बनाई है। <laughs> ड्रेसिंग वगैरह देखो कितना <laughs> और कितना सुंदर एकदम बिल्कुल। देखिए ये पूरा मतलब बनाने के बाद का है और पेन से बनाई है। सबसे अच्छी बात तो ये, हम लोग अगर जब पेंसिल से भी ड्राइंग करते थे तो कितना मतलब ख़राब होता था, बार बार मिटाना पड़ता था, और ये पेन, पेन से बनाई है, बिल्कुल कहीं भी मतलब कुछ भी मिस्टेक नहीं हुआ है। <laughs> एक बार में ही सारा बना दिया, कहीं गलती नहीं हुई है, बताओ। तो ये होते हैं आजकल के टैलेंटेड बच्चे। पढ़ने में भी बहुत अच्छी है मेरी बेटी, और मतलब अभी तो सब कुछ ठीक ही है पढ़ने में। इसका मैथ तो इसका सब्जेक्ट हो, फेवरेट सब्जेक्ट है, और इंग्लिश वगैरह सब मतलब पूरा फेस टू फेस इंग्लिश वगैरह सब बोल लेती है, ठीक है पढ़ने में। मेरे ससुर जी लेक्चरर हैं ना, डिग्री कॉलेज के वो लेक्चरर थे, रिटायर्ड हो चुके हैं, मैथ और इंग्लिश के लेक्चरर थे वो। <laughs> तो वो इनको पढ़ाते हैं, तो काफ़ी इसीलिए तेज़ हैं। मेरे घर में पढ़ाई लिखाई का माहौल है और सभी लोग बहुत पढ़े लिखे हैं, डॉक्टर इंजीनियर सब भरे पड़े हैं मेरे घर में, I S P C S सब <laughs> मेरे पूरे नात रिश्तेदार में। तो देखिए मैं यहाँ पे आके बाल सुखा ली थी, उसके बाद से कुछ टाइम हो गया था, तो मैंने सोचा चलो यहीं पर धूप में ही खाना भी खा लेते हैं, और नेल पेंट्स भी मैंने लगा लिया था। <laughs>
हेलो, दोपहर का टाइम हो रहा है और बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है आज तो लखनऊ में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है। <laughs> बाप रे बाप। तो कल एक कल मैंने बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन का आंसर किया और एक लोग का छूट गया था जो कि मैंने बताया भी था अपने आ, कल की वीडियो में, जो कि सोनू चौहान नाम की एक आईडी थी। उन्होंने बोला कि मुझे पीसीओडी की प्रॉब्लम है और मैं बेबी कंसीव नहीं कर पा रही हूँ। तो सबसे पहले सिस्टर आप मुझे ये बता दो आपका वेट कितना है, और पीसीओडी में वेट बहुत ज़्यादा गेन हो जाता है तो कहीं ना कहीं बेबी कंसीव ना कर पाना ये भी बहुत बड़ी समस्या हो जाती है।
और पीसीओडी होता क्या है, जैसे बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे ये पीसीओडी क्या है, जिसको नहीं हुआ होगा सोच रहे होंगे क्या है। ऐसे एक ये कॉमन समस्या है क्योंकि हर आठ दस महिला में दो तीन को पाया ही जाता है पीसीओडी की समस्या, ठीक है। पीसीओडी का फुल फॉर्म है पॉलीसिस्टिक ओवरी डिजीज़। तो जो ओवरी होती है, बाबू मेरे सो रहे हैं, <laughs> जो ओवरी होती है हम औरतों के, उसमें ना छोटे छोटे से सिस्ट बन जाते हैं। अगर उसको सोनोग्राफी में देखा जाए तो मोती के कड़के जितने ये छोटे छोटे से दिखते हैं। इनमेच्योर एग्स होते हैं जो कि पीरियड जब होता है तो इनको निकलना चाहिए, वो निकल नहीं पाते हैं तो वही सिस्ट बन जाते हैं और जो कि बहुत सारे प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं। और उसी की वजह से ये वेट भी गेन होने लगता है, जो कि गर्भ ठहरने में दिक्कत होती है, प्रेगनेंसी रुकती नहीं है जल्दी। और मुझे भी सिस्ट हुआ था, इसलिए <laughs> मुझे मैं अच्छी तरह से पता है। तो मेरा तो खैर ठीक हो गया था। मेरा जो सिस्ट था ना वो इतना बड़ा था, तो डॉक्टर ने उसको बोला था ऑपरेट करना पड़ेगा और उसी की वजह से मुझे प्रेगनेंसी हो भी नहीं रही थी। तो डॉक्टर ने बोला था कि ऑपरेट करना पड़ेगा, मैं तो बहुत ज़्यादा डर गई। <laughs> तो फिर तो मेरे हस्बैंड हैं, उनके बगल में ही एक होम्योपैथ के डॉक्टर हैं, तो वहाँ पर मैंने अपना इलाज कराया। तो मेरी जो सिस्ट थी वो गल गई थी, बिल्कुल ख़त्म हो गया था बिल्कुल। उसके बाद से मेरा वेट भी बहुत ज़्यादा था उस टाइम पे, और वही कोरोना टाइम चल रहा था, तो वेट मेरा काफ़ी गेन हो गया था, सात आठ किलो गेन हुआ था मेरा वेट। तो डॉक्टर ने मुझे बोला था सबसे पहले से तुम तुम मतलब उन्होंने सारा कुछ चेक किया था तो मेरे अंदर कुछ भी गड़बड़ी नहीं थी। तो उन्होंने बोला कि सबसे पहले तुम अपना वेट कम करो। तो मैंने अपना वेट कम किया और फटाक से मुझे प्रेगनेंसी हो गई थी। और सेकेंड बेबी के लिए मैं बहुत ज़्यादा <laughs> परेशान थी, बहुत ज़्यादा तरसी हूँ, क्योंकि मैं अच्छी तरह से जानती हूँ। तो खैर छोड़ो अपना। सोनू चौहान सिस्टर, आपका रियल नेम नहीं मुझे पता, और सोनू चौहान तो I think ये मेल आईडी है। तो आपने जो कमेंट किया था, तो सबसे पहले देखो आप डॉक्टर को दिखाई ही होंगी, डॉक्टर ने काफ़ी कुछ चीज़ें आपको बताई ही होंगी, सलाह दी ही होंगी, लेकिन आपसे आपने मुझसे पूछा है और क्योंकि मैंने भी इस चीज़ को फेस किया है, बेबी कंसीव नहीं हो रहा था, सिस्ट मुझे भी था, तो आ, मैं आपको बताना चाहूँगी आप थोड़ा सा अपने दिनचर्या में चेंजेस लाना, क्योंकि सबसे पहले तो आप सात से आठ घंटे की नींद लेना, स्ट्रेस बिल्कुल मत लेना, बाहर का जो जंक फूड है बिल्कुल मत खाना, पैक्ड फूड है जो पैकेट वाले जितने भी हैं ये सब बिल्कुल मत खाना, आप हेल्दी डाइट लो। और पीसीओडी में ना वेट जो होता है बहुत ज़्यादा गेन हो जाता है, तो जिससे कि प्रेगनेंसी में बहुत प्रॉब्लम होती है। वैसे प्रेगनेंसी ना रुकने के बहुत सारे कारण हैं आज के टाइम में, तो अगर आपका पीसीओडी से प्रॉब्लम है, प्रेगनेंसी नहीं रुक रही है, तो आप सबसे पहले अपना वेट लॉस करो, ठीक है।
और मुझे नहीं लगता है कि ये बत्तीस बार से अच्छा आपको वेट लॉस का कहीं भी फार्मूला मिलेगा, ठीक है? क्योंकि लाखों हज़ारों लोगों ने अपना चालीस किलो, पचास किलो, बीस किलो, पच्चीस किलो अपना वेट लॉस किया और तमाम बीमारियों से छुटकारा पाई हैं। अगर आप अपना वेट कम कर लोगी ना, सबसे पहले तो मुझे पता ही नहीं है कि आपका वेट कितना है तो अगर आप ये वीडियो देख रही हो तो अपना वेट मुझे ज़रूर बताना। और वैसे पीसीओडी में वेट होता ही होता है तो आप अपना वेट कम करो और ये बत्तीस बार का फार्मूला अपनाओ और अपना वेट कम करो। वेट कम होगा तो पीसीओडी की जो समस्या है वो भी ख़त्म हो जाएगा और आप बेबी कंसीव कर पाओगी। और मैं भगवान से प्रे भी करती हूँ कि आप जल्द से जल्द बेबी कंसीव कर पाओ, क्योंकि मैं अच्छी तरह समझती हूँ जब बेबी की चाह होती है और नहीं होते हैं तो मैंने खुद चार साल झेला है अपने सेकंड बेबी को लेकर के। सिस्ट को मैंने ख़त्म किया, वेट लॉस किया, आसानी से मेरी प्रेगनेंसी हो गई थी। और इसके तमाम लक्षण हैं, जैसे फेस पे बाल आना, एक्ने होना और मंथली पीरियड्स होती है जो सबसे इम्पोर्टेंट है। मंथली जो पीरियड्स होती है वो डिस्टर्ब हो जाती है, तो जाहिर सी बात है जब पीरियड्स डिस्टर्ब होगा तो प्रेगनेंसी नहीं रुकेगी, ठीक है। तो आप अपने दिनचर्या में चेंजेस करो, घंटे सात से आठ घंटे की नींद लो, हेल्दी डाइट लो, जंक फूड ये सब बिल्कुल अवॉइड कर दो आप, ठीक है। योगा, एक्सरसाइज या वॉक आपसे जो भी होता है ये ज़रूर करो आप, ठीक है। और उसके साथ साथ आप ये बत्तीस बार का फॉर्मूला करो। मतलब ज़रूरी नहीं है कि आप वेट लॉस के लिए आप बत्तीस bar formula ही करो। सबसे आसान तरीका मैं बता रही हूँ वेट लॉस का। वैसे अगर आपसे होता है जिम करने को या फिर योगा करने को, एक्सरसाइज करने, तो आप ये भी अपना मतलब करके और डाइट करके वेट लॉस कर सकती हो। लेकिन बेस्ट ऑप्शन है बत्तीस bar formula, क्योंकि इसमें सब कुछ खाना है। बस जंक फूड अवॉइड करिए, वो तो पीसीओडी में वैसे भी नहीं खाना चाहिए। जंक फूड अवॉइड करिए, मीठा अवॉइड करिए, उसके बाद से ये बत्तीस बार का फार्मूला करिए। एक रोटी में पंद्रह, सोलह, सत्रह टुकड़े आप करिए। सैलेड ज़्यादा से ज़्यादा लीजिए आप, उसके बाद से हरी सब्जी लीजिए, दाल लीजिए, स्प्राउट लीजिए, पनीर लीजिए, हेल्दी डाइट लीजिए आप, ठीक है। हेल्दी डाइट लीजिए, जंक फूड अवॉइड करिए, आपका आसानी से वेट लॉस होगा और आप बेबी हंड्रेड परसेंट कंसीव कर पाओगी। अगर आपको प्रॉब्लम होती है पीसीओडी से, ये प्रॉब्लम है कि आपको बच्चे नहीं हो रहे हैं, वेट की वजह से आपको बच्चे नहीं हो रहे हैं, तो हंड्रेड परसेंट आपका बेबी ज़रूर होगा, ठीक है। मैं भगवान से प्रे भी करूँगी, ठीक है। होप आपके सवाल के जवाब मिल गए होंगे। वैसे आपने डॉक्टर को दिखाया ही होगा तो डॉक्टर्स ने भी ये सारी चीज़ें बताई होंगी, लेकिन आपने मुझसे पूछा तो जो मुझे जानकारी थी वो मैंने बता दिया आपको, ठीक है।
आज के टाइम में हर किसी को मोटापा मतलब हो जा रहा है तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान हमें खुद रखना चाहिए। और मोटापा से कितनी सारी बीमारियाँ हो जाती हैं, जैसे थायराइड हो गया, शुगर हो गया, बीपी हो गया, ये सब तमाम बीमारियाँ हो जाती हैं। तो बत्तीस bar formula सबसे बेस्ट फार्मूला है, अपना वज़न कम करें और इन सारी बीमारियों को दूर भगाएँ और लगने ना दें, ठीक है। तो ये देखिए शाम का टाइम है, मैं बना रही हूँ मक्के की रोटी सभी के लिए नाश्ते में। हूँ मैंने अपने लिए बनाया है देखिए स्प्राउट, क्योंकि मैं थोड़ा बहुत तो डाइट कर रही हूँ ना, बत्तीस बार का फार्मूला कर रही हूँ।
तो मैं ये खा लूँगी और अभी मैं सभी के लिए चाय छान रही हूँ। और ये ना मेरा शाम का जो टाइम होता है ना, नाश्ता का, चाय का, ये मेरा फैमिली टाइम होता है। और इस टाइम में हम लोग सारे फैमिली लोग इकट्ठा होकर के मतलब यहाँ चाय वगैरह सब कोई पीते हैं, बातें करते हैं। तो हम भी जनरली इस टाइम में यहीं पर रहते हैं और जब कभी-कभी मुझे वीडियो शूट करना होता है इस टाइम में तो मैं आ जाई, आ जाती हूँ अपने रूम में। और क्योंकि मुझे वीडियो शूट करना होता है, नहीं तो ज़्यादातर मैं शाम का मतलब अपना नाश्ता और ये सब मतलब यहीं पर करती हूँ। और बाबू भी हमारे खा रहे हैं, इनको लगी थी प्यास तो अभी पानी में ला करके और थोड़ा सा गर्म पानी मिला करके इनको मैं पिला रही हूँ। बच्चे को भी और ख़ुद भी आप लोग, ठंडी बहुत हो गई है, गर्म पानी ही पिया करो आप लोग। अब ठंडी काफ़ी पड़ने लगी है ना, मतलब एकदम गलन वाली ठंडी <laughs> होने लगी है।
सो फ्रेंड्स, तो हम लोग जा रहे हैं मार्केट। शाम के हो रहे हो रहे हैं साढ़े पाँच। नाश्ता पानी सबको करा दिया, मैंने भी कर लिया, उन लोगों को रोटी मक्के की और चाय दे दिया और <clears throat> मैंने अपना स्प्राउट खा लिया। मैं चाय नहीं पीती <laughs> तो पता ही है आप लोग को। मैं जा रही हूँ सब्जी मंडी में, रेडी तो हूँ ही, बस चली जाऊँगी।
तो देखिए यहाँ पर हम आ गए सब्ज़ी मंडी में और आजकल सब्ज़ी मंडी में सब्जियाँ देख के मन खुश हो जाता है ना। देखिए एकदम सब हरी हरी ताज़ी ताज़ी सब्जियाँ होती है। ठंडी में ही ना सब्ज़ी खाने का मज़ा होता है, गर्मी की सब्ज़ी तो अच्छा नहीं लगता। ये देखिए खूब सुंदर सुंदर अमरूद थे तो अमरूद भी मैंने ले लिया था। कुछ खड़े मसाले मुझे लेने थे, मैं खड़ा मसाला ही ज़्यादा यूज़ करती हूँ, तो यहाँ से मैंने ये ले लिया।
हो गई हमारी सब्जी की खरीदारी और भाग रहे हैं घर के लिए।
तो देखिए हम आ गए हैं घर और दो झोले में हम लोगों ने मतलब सब्ज़ी लाई। और सबसे अच्छी चीज़ क्या लाई हूँ ये देखिए लैया और ये जो मूंगफली वाला होता है, क्या बोलते हैं इसको, नाम नहीं ध्यान आ रहा, तो ये दोनों ले लिया था। और ये बहुत टेस्टी थी खाने में, सच में बहुत एकदम कुरकुरे, मज़ा आ गया था खा के। और इस टाइम मेरे खाने में बनेगा साग और रोटी, तो मैं बना लूँगी साग। और ये ना पालक जो है ना मेरे अपने प्लॉट का है, मैं मुझे जाना है वहाँ पे वीडियो शूट करना है, बट टाइम नहीं मिल पा रहा है। खूब हरा भरा हुआ है एकदम, वीडियो बहुत अच्छा बनेगा और आप लोग को भी देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो मैं जल्द ही जाऊँगी वहाँ पे वीडियो शूट करूँगी मेरे सब्जी वाले प्लाट का मैं।
आटा गूंदने जा रही हूँ, रोटी बनानी बाकी है। साग मैंने आज कुकर में रखा है क्योंकि ना बहुत ज़्यादा साग था तो कढ़ाई में आ ही नहीं रहा था, तो मैंने सोचा पहले उसमें कुकर में डाल के गला लूँ। आलू, बैगन और पालक, सोया, इतना है मिक्स। मिक्स वाला साग बहुत अच्छा लगता है ना।
तो ये है मेरा रात का डिनर। और जो मक्के की रोटी बनाई थी शाम को, वो अपने लिए आटा रख दिया था, तो एक रोटी उसका बना लिया, साग और दिन का दाल था तो वो ले लिया मैंने।
खाना पीना हो गया हम लोग का, सभी लोग का, और मैंने काम भी सारा कर लिया। खाना तो वैसे यार आठ आठ बजे तक खा लेना चाहिए, लेकिन शहर का आप लोग देखते ही हो कहाँ हो पाता है आठ बजे तक खाना। और अपने लिए स्पेशली बना कर तो खा नहीं लेंगे हम लोग <laughs> जब घर में बहुत सारे लोग होंगे तो। सोने के लिए बाबू का दूध बना लिया और ये है मेरे ग्रीन टी का जुगाड़, सब ले लिया है पानी वानी <laughs> ले जाके, वो जब एक घंटा हो जाएगा तो फिर मैं बना के इसको पीऊँगी। तो चलिए अब मैं अपनी वीडियो को कर रही हूँ एंड, और वीडियो पसंद आई हो तो please like share and subscribe ज़रूर कर दीजिएगा, है ना। और फैमिली फ्रेंड में ज़रूर शेयर करिएगा, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ज़रूरत होगी इस वीडियो की, <laughs> ठीक है। तो चलिए bye bye, take care, good night.